नमस्कार दोस्तों आपका स्भागत है मेरे लाइस अकेडमी चैनल में दोस्तों आपकी भरी डिमांड थी किसर यूनिट वाइज कराई ये सको सुलूशन और कुछ लोगों की डिमांड है कि थोड़ा डिस्क्रेप्शन दे करके समझाया जाए डिस्क्रेप्टिव फोर्म में समझाया जाए तो विश्तार से भी मैं समझाने कोशिस कर रहा हूं दोस्तों क्या है कि समय का बहुत ही अबाव है और ज्यादा से ज्यादा कुश्चन कराने हैं तो अभी केवल मैं कोशिस करूँगा कि आपको MCQ की प्रैक्टिस करा जाए एक मेडम की रिक्वेस्ट है कि सर आप थोड़ा सा डीपली समझाए चुवान जी डीपली समझाएंगे आपको और अभी कोशिस यही है कि हम लोग जो है ओब्जेक्टिव की तयारी ज्यादे से ज्यादे कराएं बहुत सारे कुश्चन पेपर की सेट दिये जाएंगे आप लोग प्रैक्टिस करते रही है त तो राजस्थान लाइबरेन ग्रेट 3 का पाश्वा यूनिट है इनफॉर्मेशन टेक्नोलोजी अत्वा सूचना तकनीक तोसी में कंप्यूटर की पेडियों से शुरुवात कर रहे हैं तो दोस्तों कंप्यूटर की पेडि पर्थम पेडि कब से कब तक है यह है 1940 से 1956 तक है इसकी थोड़ी सी बात करते हैं कंप्यूटर की प्रत्थम पीडि के सुरुवात 1940 से माने जाती है इस जेनरेशन में वोक्ट्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया है इसमें मसीन भास्टा का प्रयोग किया गया था तथा मैमोरी के तोर पर चुमब के टेप में पंच कुछ कंप्यूटर के नाम इस परकार है कुछ कंप्यूटर है दोस्तों उनके नाम इस परकार है इन यह एक एस्टेग एडवेक यूनिवेक आईबियम 707 आईबियम 650 मार्क्टू मार्थिरी अब्यूरेज तो दोस्तों ठीक है आप लोग जो है इसको करते रही है और दिवित्ती पीडी के कंप्यूटर है जैकिने जेनरेशन दूसरी पीडी के कंप्यूटर की सिरुवात 1956 से लेकर 1963 तक माने गई है दोस्तों कुछ्चन इस परकार पूछा जाता है कि दूसरी पीडी कब से कब तक है इस पीडी कि जैसे टांजिस्टर का प्रियो किया गया तो कुछ सन तो तर्य समनता 돼दी tank when Где दूसरी परियोक किया गया究 विए कोन सी कि इस पीडी के कंप्यूटर में IBM कि 1401 पर मुखे जैसे कंप्यूटर दिया गया है कि यह कौन सी पीडी का कंप्यूटर है जो बहुत ही लोग प्रिये और बड़े पहमाने पर उत्पादित किया गया था इस पीडी के दूसरे कंप्यूटर थे IBM IBM 1602 IBM 7094 CDS 3600 और RCF 501 Univac 1107 और तीसरी पीडी के कंप्यूटर कौन कौन से हैं दोस्तों तीसरी पीडी हमारी स्टार्ट होती है 1964-1971 तक तो इस पीडी के यहां आई-स you को नाता है इंटिग्रेटिद करिट कि अब दोस्तों इसके अंतर परियोग क्या है IS I E का परियोग क्या था K di- protein अंब पैसे साभ realize है इसम्माथि स्केल इंटिग्रेशन है इसमें हाइग लेवड़ अग्ले वाहसी का program के हैं स्मय memory के तोर पर चुमब्वकिएक का प्रयूऊ किया जाने लगा सब्सक्राइब के निवी मेर्टेन व्रन्रेनस को सब्सक्राइब ट्रोमल्टि प्रॉइस सब्सक्राइब और ब्रोज IBM 370 series, ICL 1900, एवम बरोज 5700, 6700, 7700, तथा CDC 3600 series, तथा UNIVAC 9000 सरंकला, यहीं स्रीज और हनीवेल 6000, तथा, 200 PDP, डिलेवन ओबलिक 45 है, चोथी PD के कम्पूटर के बारे बात करते हैं, चोथी PD कब से कब तक हैं, हमारी चोथी PD कैलाती है, 1971 से लेकर गया, 1971-1989, दोस्तों, कम्पूटर की चोथी PD की सुरुवात, 1971 से, 1999 मानी जाती है, इस जनरेशन में, IC की यह तकनिक, VLSI पर, Very Large Integrated Circuit पर आधारीत है, VLSI पुरा नाम के है, Very Large Integrated Circuit, इसका पूरा नाम यह है, इसमें High-Level Language का प्रोग्राम के लिए परियोग किया जाता है, इसमें केवल सिलिकोन चिप पर कम्पूटर के सभी परिपत को लगा जाता है, जिसमें माइक्रो प्रोसेसर कहा जाता है, इस चिप को परियोग करने वाले कम्पूटर को माइक्रो कम्पूटर कहा जाता है, तो यह कुश्चन बनता है कि माइक्रो प्रोसेसर का प्रियोग कौन से PD के कम्पूटर में किया जाता है, तो यह हैं चोथी PD के कम्पूटर में किया जाता है, नेक्स्ट कुश्चन पांच वी पीडी कब से कब तक है दोस्तों पांच वी पीडी की सुरुवात 1989 से मानी गई है और जो अभी तक लगातार चल रही है इस जेनरेशन में अधुनिक प्रयोग किया गया है आई सी की तकनिक यू लएस आई पराधारी ते इसका पुरा नाम है अल्ट्रा लाज इसके लिए इंटिग्रेशन है इसमें हाई लेवल भासा का प्रयोग किया जाता है जो अधिक सिरल है इस भासों में यू आई ग्रैफिक विजर इंटरफ दिक लाइक भी करिए लाइक बहुत कम लोग कर रहे हैं कंजूसी मत करिए आप लोग अगा वर्पूर प्यार मिला है सब्स्रिप्सन भी तेजी से बढ़ रहे हैं दोस्तों आसा करता हूं आप लोग लाइक सेर और कोमेट जरूर करेंगे थेंक यू कि विदो हुत कर दोह हुत